हलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं फिल्मी बीट और मैं हूँ आपके साथ कृतिका सीरियल से सुनाल सिमरगा 2 की कहानी काफी जादा इंट्रोस्टिंग मोर पर आ चुकी है अब उस सीरियल में अब तक का सबसे बढ़ा ट्विस्ट आ गया है और ये ट्विस्ट है कि सिमर और आरफ के बीच में आ गया है कोई तीसरा जी हाँ और ये कोई तीसरा और कोई नहीं बलकी है धामी जो की आरफ की बेस्ट रह चुकी है USA में दोनों ने साथ में पढ़ाई की थी दोनों एक दूसरे के काफी करीब हुआ करते थे लेकिन बाद में आखिरकार ऐसा क्या हुआ आखिर क्यू धामी आरफ को कर रही है बलक मेल किस बात का डर आरफ को सता रहा है ये फलहाल कुछ भी साथ नहीं हो पा रहा लेकिन आप ऐसा लगने लगा है कि सिमर के सामने आने वाला है धामी का पूरा सच की आखिकार आरब उससे जूट क्यों वो रहा है धामी की बज़े से लेकिन क्या आपको पता है कि धामी और सिमर अब एक दूसरे को बहुत जादा खरी खोटी सुनाते नजर आएंगे जी हाँ आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि धामी और सिमर का होगा आमना सामना इतना ही नहीं सिमरधामी को खरीखोटी सुनाने वाली है और उसे वार्निंग देने वाली है कि मेरे पती आरफजी से आपको दूर रहना होगा वर्ना अच्छा नहीं होगा मैं तुम्हारा प्लान कभी भी काम्याब नहीं होने दूंगी इस तरह की बातें सिमर धामी से करती है और वही धामी के मन में और दिमाग में कोई न कोई प्लान तो जरूर चल रहा है और जिसको वो अभी तक बता नहीं रही है लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि आरभ भी सिमर से कुछ चुपा रहा है अभी तक सिमर को समझ नहीं आ रहा कि उसका आरभ उससे क्या जूट बोल रहा है और इसमें आरभ के साथ विवान भी मिला हुआ है लेकिन ये सबसे बड़ी बात है कि सिमर और धामी का वामना सामना होगा यहां तक कि धामी सिमर को कैची से माने की कोशिश करेगी जिहां उस पर पीट पीछे वाद करती नजर आएगी लेकिन क्या आरभ धामी को ऐसा करने देगा क्या वो अपनी सिमर पर वार होता देख पाएगा ये बहुत बड़ा सवाल है लेकिन इस बीच सबसे बड़ी बात ये है कि गितांजली देवी को सिमर पर है पूरा पूरा विश्वास यहां तक कि सिमर पर विश्वास करते हुए गितानली देवी ने धामी और आरव को घर में रहने की परमीशन भी दे दी है धामी ने अपने तेवर दिखाना शुरू कर दिया है वो हर बात पर आरव को ब्लाकमेल कर रही है आरव के साथ जबरदस्ती कर रही है लेकिन आरव विलकुल चुप है आरव धामी की हर बात को मानता हुआ नजर आ रहा है लेकिन आप सिमर को शक हो रहा है कि यकीनन कोई ना कोई तो ऐसी बात है ऐसा बड़ा राज है जो कि आरव किसी को नहीं बता रहा और जिसकी वज़़े से धामी आरव को ब्लाक मेल कर रही है क्या है वो पूरा सच अब इसकी तलाश में निकल चुकी है सिमर्ज जिहां आप सिमर्ज जल्दी करेगी धामी का पर्दा फार्श और सब के सामने उसे कर देगी एक्सपोस सलाल आपको कैसा लगा हमारे वीडियो कमेंट सेक्शन में आप हमें बता सकते हैं इस वीडियो में इतना ही